बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में अंग्रेजी विषय में बुक हॉर्नबिल से we are not afraid to die if we can all be together भाग आठ, नौ। व कक्षा बारह में संस्कृत व्याकरण विषय में कारक प्रकरणम भाग दो, तीन।
आज हमारी कहानी we are not afraid to die if we can be together का आखिरी भाग है बच्चों। आज के भाग में हम जानेंगे कि क्या लेखक और उसका परिवार बच पाया उस समुद्र के तूफान से और इतनी ऊंची ऊंची लहरों से। चलो करते हैं शुरू आज के भाग की। I checked and rechecked my calculation. मैंने जांच की, चेक किया मतलब मैंने जांच की और दोबारा जांच की अपनी सारी गणनाओं की। We had lost our main compass. हमने हमारा जो मेन कंपास था, कंपास क्या होता है, एक तरह का दिशा यंत्र होता है, तो हमने हमारा जो मुख्य कंपास था उसको खो दिया था उस समुद्र के तूफान में। And I was using a spare, और मैं एक दूसरा जो एक्स्ट्रा होता है उसको यूज़ कर रहा था, which had not been corrected for magnetic variation. और इसको, इस जो दूसरा खाली एक और कंपास था मैं उसको यूज़ कर रहा था, उसको करेक्ट नहीं किया गया था, मतलब उसको संशोधित नहीं किया गया था, ठीक नहीं किया गया था। किसके लिए? जो मैग्नेटिक वेरिएशंस होती हैं, जो मैग्नेटिक की विविधताएं होती हैं, उनके लिए इसको ठीक नहीं किया गया था। I made an allowance for this. तो मैंने क्या किया, मैंने इस बात को ध्यान रखा और अपने हिसाब से क्या कर लिया, थोड़ी सी गणना कर ली। And another estimate of the influence of westerly current which flows through this part of Indian Ocean. और मैंने एक दूसरा एस्टिमेट किया, दूसरा अनुमान लगाया, किसका, जो इन्फ्लुएंस है यानी कि जो प्रभाव होता है वेस्टर्ली करंट्स का जो कि बहती है इंडियन ओशन के उस भाग में, उनका अनुमान लगाया।
अबाउट टू पी एम तो दो बजे के करीब I went on deck मैं वापस डेक पे गया and asked Larry to steer a course of 185 degrees और मैंने लैरी को बोला कि जो हमारी दिशा है वो कितनी ले लो? 185 डिग्रीज पे ले लो। If we were lucky अगर हम किस्मत वाले हुए, अगर हम भाग्यशाली हुए I told him with a conviction I did not feel मैंने उस कन्विक्शन के साथ, उस दृढ़ विश्वास के साथ उसको बोला जिस पे मैं खुद यकीन नहीं कर रहा था। और मैंने क्या बोला? He could expect to see this island at about five P M मैंने उसको ये बोला दृढ़ विश्वास के साथ, जिस, जो दृढ़ विश्वास के ऊपर मैं खुद भरोसा नहीं कर रहा था कि अगर हम किस्मत वाले हुए तो क्या दिखेगा? वो आइलैंड, वो द्वीप दिख जाएगा पाँच बजे के करीब। अब क्यों, कैसे ये इतना दृढ़ विश्वास के ऊपर भी विश्वास क्यों नहीं था? क्योंकि मेन कंपस खो गया था, वो लहरें भी बहुत अलग थीं, ठीक है नहीं? मेन कंपस खो गया, दिशा का आपको पता ही नहीं चल रहा, तो आपको क्या करना पड़ता है, वहाँ पे अनुमान लगाना पड़ रहा है इसी कारण से। Then with a heavy heart, तो भारी मन से, भारी दिल से, I went below, मैं वापस से नीचे चला गया। क्लाइम्ड ऑन my bunk, मैं अपने शायिका के ऊपर चढ़ गया और अमेजिंगली और आश्चर्यजनक रूप से डोज्ड ऑफ, मतलब सो गया। When I woke it was six P M, जब मैं उठा तब शाम के छः बज रहे थे। एंड ग्रोइंग डार्क, और अंधेरा हो रहा था। I knew we must have missed the island, मेरे को पता चल गया था कि शायद हमने वो आइलैंड को, उस द्वीप को क्या कर दिया है, मिस कर दिया है, पीछे छोड़ दिया है। And with the sail we had left we couldn't hope to beat back into the westerly wind. और जो हमारी जिस तरह की सेल थी, हम ये उम्मीद नहीं कर सकते थे कि वो जो वेस्टर्ली विंड्स थी हम उनको वापस से उनका सामना कर पाएंगे। At that moment a tousled head appeared on my bunk. और उसी क्षण, उसी पल एक टाउसल्ड मतलब अस्त व्यस्त, अस्त व्यस्त सा सर मेरे बंक के, मेरे शयिका के ऊपर अपीयर हुआ, दिखा। Can we, can I have a hug? Jonathan asked. तो जोनाथन ने पूछा, क्या मैं आपको गले लगा सकता हूँ? Sue was right behind him, और सू उसके ठीक पीछे थी। Why am I getting a hug now? I asked. तो मैंने पूछा कि मेरे को क्यों गले लगाना है, इसकी आवश्यकता क्या है? Because you are the best daddy in the whole world and the best captain, my son replied. तो मेरे बेटे ने क्या बोला, क्योंकि आप इस दुनिया के सबसे अच्छे पिता हैं और सबसे अच्छे कप्तान हैं। Not today John, I am afraid. तो मैंने फिर बोला कि आज नहीं जॉन, मुझे इस बात का डर है, इस बात का खेद है। Why? You must be, said Sue in a matter of fact voice. You found the island. तो एक तरह की आवाज़ में सू ने क्या बोला मेरी बेटी ने कि नहीं आप हैं, आपने वो आइलैंड, वो द्वीप ढूंढ लिया। What? I shouted. तो चिल्लाते हुए मैंने बोला क्या? It's out there in front of us, they they chorus. तो उन लोगों ने कोरस में मतलब सामूहिक स्वर में बोला कि वो ठीक हमारे सामने है। As big as a battleship, ये एक युद्धपोत जितना बड़ा है। क्या बड़ा है बच्चों? आइलैंड, उस द्वीप की बात हो रही है।
I rushed on deck and gazed with relief. Rushed करना मतलब मैं तेज़ी से भाग के डेक पे गया और गेज करने लगा, मैं देखने लगा एक तरह के रिलीफ के साथ में। At the stark outline of Isle Amsterdam, उस आउटलाइन को जो किसकी थी, उस द्वीप की जिसका नाम क्या था, Isle Amsterdam. It was only a bleak piece of volcanic rock. वो जो द्वीप था वो क्या था, केवल एक सूना सा उजाड़ सा टुकड़ा था एक वॉल्केनिक रॉक का, विद लिटिल वेजिटेशन, जिसके ऊपर थोड़ी बहुत वनस्पति थी, वेजिटेशन थी। The most beautiful island in the world, और ये इस दुनिया का सबसे ज़्यादा खूबसूरत द्वीप था। We anchored off shore for the night. हमने क्या किया, हम उसके किनारे पर हमने क्या कर दिया, अपना स्थिरक लगा दिया और किनारे पर हम आ गए। And the next morning all 28 inhabitants of the island cheered us. और अगली सुबह जो 28 इनहेबिटेंट्स थे, निवासी थे उस आइलैंड के, वो हमारे लिए क्या कर रहे थे, चीयर कर रहे थे, बहुत खुशी से उल्लासित होकर आवाज़ कर रहे थे। And they helped us ashore, और उन्होंने हमें किनारे पर उतरने में मदद की। With land under my feet again, तो जब ज़मीन मेरे पैरों के नीचे थी, my thoughts were full of Larry and Herbie, और मेरे विचारों में कौन चल रहे थे, लैरी और हर्बी चल रहे थे। Cheerful and optimistic under the direst stress, जो कि क्या थे, चीयरफुल थे, उल्लासित थे और आशावान थे उस भीषण तनाव के अंदर भी। एंड ऑफ मैरी, और मेरे मन में विचार मैरी का भी चल रहा था। Who stayed at the wheel for all those crucial hours, जो कि उस व्हील पर, उस चक्के पर बनी रही उन निर्णायक घंटों में। Most of all, I thought of 7-year-old girl who did not want us to worry about a head injury. और सबसे ज़्यादा मैं सोच रहा था उस 7 साल की लड़की यानी कि सू के बारे में, जो कि नहीं चाहती थी कि हम चिंतित हों उसके सर पे लगी हुई इंजरी के लिए, इंजरी यानी चोट। Which subsequently took 6 minor operations, जिसके लिए क्या हुआ, आखिरकार छो-, छह छोटे-छोटे ऑपरेशंस करने पड़े to remove a recurring blood clot. क्यों? क्योंकि एक ब्लड क्लॉट बार-बार बन रहा था उसकी स्किन और स्कल के बीच में, खोपड़ी और स्किन के बीच में बार-बार एक ब्लड क्लॉट बन रहा था। वो इंजरी इतनी ज़्यादा खतरनाक थी। And of a 6-year-old boy who was not afraid to die. और मेरे मन में विचार चल रहा था उस 6 साल के लड़के का भी जो मरने से नहीं डरता था। कौन था वो 6 साल का लड़का? वो था जॉन, इस लेखक का बेटा। करते हैं हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन और आंसर्स की शुरुआत। चलो करते हैं शुरू।
List the steps taken by the captain. तो कैप्टन ने, यानी कि जहाज़ के जो कैप्टन थे, उन्होंने क्या-क्या स्टेप्स लिए थे? पहला, to protect the ship, ship को प्रोटेक्ट करने के लिए व्हेन रफ वेदर बिगेन, जब कठोर मौसम की शुरुआत हुई। और दूसरा सवाल है, आपको वही स्टेप्स बताने हैं जो कैप्टन ने लिए टू चेक द फ्लडिंग, जो पानी का जो बहाव था शिप के अंदर, उसको रोकने के लिए क्या किया। तो हम कैसे लिखेंगे बच्चों इसका उत्तर? देखिए, हम लिखेंगे in order to protect the ship, ship को प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रॉम रफ वेदर, कठोर मौसम से, द कैप्टन डिसाइडेड, कैप्टन ने फैसला किया टू स्लो इट डाउन। क्या फैसला किया कि भाई जहाज की गति को धीमा कर दिया जाए। So he dropped the storm jib, इसके लिए इन्होंने गिरा दी जो तूफान की पाल थी। And lashed a heavy mooring rope, और उन्होंने क्या कर दिया, लैश कर दी, बाँध ली एक भारी सी जहाज की रस्सी इन अ लूप, गांठ में, अक्रॉस द स्टर्न, जहाज के पिछले भाग में। When then they double fastened everything, उसके बाद उन्होंने हर चीज को दोबारा कस के बांधा। And went through their life raft drill, और उन्होंने जो जीवन को बचाने वाली जो राफ्ट होती है, जहाज पे जो छोटी नौका होती है, उसका अभ्यास भी कर लिया। अटैच्ड लाइफ लाइंस, लाइफ लाइंस भी संलग्न कर ली। एंड डोन्ड ऑयल स्किन्स, और उन्होंने चढ़ा लिया oil skins and life jackets, पहन लिए लाइफ जैकेट्स को। जो आपका दूसरा भाग था कि उन्होंने, कैप्टन ने फ्लडिंग रोकने के लिए, जो पानी के अंदर इतना जहाज के अंदर इतना पानी आ गया था, उसको रोकने के लिए क्या किया, उसके उत्तर में हमें लिखना होगा to check the flooding of water, पानी के अंदर जो फ्लडिंग हो रही थी उसको रोकने के लिए ही सिक्योर्ड वाटरप्रूफ हैच, उन्होंने लगा दी थी जल रोधक एक hatch across the gaping holes, उन छेदों पर जहां पर क्या हो गया था, गैप आ गया था, which diverted the water to the side. और फिर क्या हुआ, उस हैच के कारण, उस कवर के कारण, आवरण के कारण जो पानी अंदर आ रहा था वो अब दूसरी तरफ डाइवर्ट हो गया। When the two hand pumps were lost, जब दोनों हैंड पंप गुम गए थे, गुम गए थे मतलब वो पानी के बाहर चले गए थे, जहाज के बाहर चले गए थे।
ओवरबोर्ड। कैसे लॉस्ट हो गए थे? ओवरबोर्ड ही हुए थे ना, जहाज के बाहर चले गए थे। And the electric pump short circuited, और जब वो इलेक्ट्रिक पंप शॉर्ट सर्किट हो गया था, he found another electric pump, उन्होंने ढूंढ निकाला एक और electric pump and connected it to an out pipe, और लेखक ने जोड़ लिया था उसको एक आउट पाइप के साथ। And managed to pump out the water, और इस तरीके से जो अंदर जहाज के अंदर पानी भर गया था उसको बाहर निकालने में वो सफल रहे। दूसरा सवाल, describe the mental condition of voyagers on fourth and fifth January. तो चार और पाँच जनवरी को जो वॉयेजर्स थे, यानी कि जो यात्रा कर रहे थे, उन लोगों की मेंटल कंडीशन कैसी थी, दिमागी हालत कैसी थी। तो हमें लिखना होगा ऑन फोर्थ जनवरी, चार जनवरी को, the mental condition of the voyagers, जो दिमागी हालत थी इन यात्रियों की, was vacillating between hope and despair. Vacillating मतलब वो झूल रही थी, कभी उनको उम्मीद आती थी, होप आती थी, और कभी उनको डिस्पेयर आता था, यानी कभी वो निराश हो जाते थे। After 36 hours of continuous pumping, 36 घंटे की लगातार पंपिंग के बाद, they could pump much of the water out, उन्होंने ज़्यादातर पानी को जहाज़ के बाहर निकाल दिया था। But they had to keep pace, लेकिन अब उनको क्या करना था, जो अंदर आ रहा पानी था उसके साथ को उसको ही क्या करना था, केवल बाहर निकालने की ज़रूरत थी। हावेवर, हालांकि, देयर रिस्पाइट, उनका ये जो आराम था, वॉज ओनली शॉर्ट लिव्ड, वो केवल कुछ देर के लिए ही था। The storm started building up, एक और तूफान बनने लगा। एंड द सिचुएशन, और जो हालत थी, अगेन बिकेम वर्स, वो फिर से खराब हो गई। The narrator went to comfort the children, जो लेखक थे वो बच्चों को क्या करने पहुंचे, भाई कंफर्ट देने के लिए पहुंचे। जॉन आस्क इनोसेंटली, जॉन ने मासूमियत से पूछा, if they were going to die, कि क्या वो मरने वाले हैं। बट एडेड, पर साथ ही साथ जॉन ने बोला, that he did not mind dying, कि उसको मरना भी इतना बुरा नहीं लगेगा, एज लॉन्ग एज, जब तक, all the family members were together, जब तक परिवार के सारे सदस्य साथ में हैं। This statement of the narrator's child, ये जो कथन था इस नरेटर के बच्चे का, बूस्टेड हिज मोरल, उसकी जो मोरल थी उसको बढ़ा दिया था।
ही बिकेम रिजोल्यूट, उन्होंने ये दृढ़ संकल्प कर लिया था टू फाइट द सी, कि वो इस समुद्र से लड़ेंगे। दोज वर क्रिटिकल मोमेंट्स, वो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल क्षण थे फॉर ऑल ऑफ देम, उन सब के लिए। Mary and the narrator sat together, Mary और जो नरेटर यानी कि उनके जो पति थे, जो लेखक हैं, वो साथ बैठे, होल्डिंग ईच अदर्स हैंड्स, एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए। They were scared and felt that their end was very near. वो लोग बहुत डरे हुए थे क्योंकि उनको लगा कि उनका अंत अब नज़दीक है। तीसरा सवाल, describe the shifts in the in the narration of the events as indicated in the three sections of the text. Give a subtitle to each section. तो बच्चों ये जो पूरी कहानी है एक तरीके से तीन हिस्सों में बटी हुई है। आपको ये बताना है कि हर हिस्से में क्या-क्या घटनाएँ हुई और हर हिस्से का एक शीर्षक देना होगा। तो जो पहला शीर्षक है हम क्या देंगे, सेक्शन वन। सेक्शन वन यानी कि जो कहानी के अंदर जो पहला भाग था उसमें क्या हुआ था। डिजास्टर स्ट्राइक्स मतलब विपदा ने आक्रमण किया, प्रहार किया। दिस पार्ट डिस्क्राइब्स, ये पा-, अ, पार्ट व्याख्या करता है द नरेटर्स डिजायर, नरेटर की इच्छा to go sailing around the world, कि वो जल यात्रा करे पूरी दुनिया की। द प्रिपरेशंस, जो तैयारियाँ दे मेड, जो उन्होंने की, and the start of their journey and the coming storm. और ये क-, जो भाग है वो ये बताता है कि उनकी जो यात्रा है वो कब कैसे शुरू हुई और किस तरीके से तूफान बनने की भी शुरुआत हुई। द फैमिली सेलिब्रेट्स, जो परिवार था वो जश्न मनाता है अ वंडरफुल क्रिसमस, वंडरफुल यानी बहुत ही अच्छे अति उत्तम क्रिसमस का। हावेवर, हालाँकि, by the new year, new year से द सी बिकेम रफ, जो समुद्र था वो कठोर हो गया था। And the next evening an enormous wave wrecks the ship, और अगली शाम को एक बहुत बड़ी लहर क्या करती है, चोटिल कर देती है जहाज को। एंड इंजर्स द नरेटर, और घायल कर देती है नरेटर को यानी कि कथावाचक को, एंड हिज फैमिली मेंबर्स, और उसके परिवार के सदस्यों को भी। दूसरा हिस्सा जो है उसका हमने शीर्षक क्या दिया है बच्चों, सर्वाइवल अटेम्प्ट्स यानी जीवित रहने की जो कोशिशें थी वो, एंड सर्चिंग फॉर लैंड, और जमीन को जो ढूँढने की बात थी वो। तो ये हमने शीर्षक दिया। तो इस दूसरे सेक्शन में क्या-क्या बातें हुई देखिए। दिस सेक्शन डिस्क्राइब्स, ये जो सेक्शन है वो बताता है द फ्रेंटिक एफर्ट्स, जो कोशिशें थी to save the boat, boat को बचाने की, फ्रॉम फ्लडिंग, डूबने से और उसके अंदर बहुत सारा पानी आने से, एंड डिस्प्ले ऑफ हीरोइज्म, और जो बहादुरी का जो कार्य करा गया था बाय ऑल, सबके द्वारा, in the face of disaster, विपदा के समय। Near the end of this section, इस सेक्शन के अंत तक, the efforts of the narrator, जो कोशिशें थी नरेटर की, to navigate to some nearby islands, जाने की, पहुँचने की किसी, अ, बहुत ही नज़दीक द्वीप पर, फॉर सेफ्टी इज मेंशन, सुरक्षा के लिए इसको भी बताया गया है इस सेक्शन में। विच द नरेटर, जिसके बारे में जो नरेटर है, टर्म्स एज, बोलता है, pin pricks in the vast ocean. और जो सेक्शन 3 है उसका हमने शीर्षक दिया है ट्रायम्फ ऑफ द स्पिरिट, यानी कि जीत। ट्रायम्फ का मतलब क्या होता है? जीत। और स्पिरिट क्या होती है भाई? जोश और आत्मा। दिस पार्ट डिस्क्राइब्स, ये जो पार्ट है वो व्याख्या करता है the triumph of the spirit, यानी कि जो जोश था, उत्साह था, उसकी जीत का। And seamanship of the narrator, और किस तरीके से बहुत अच्छे से संचालित किया इस नरेटर ने अपने उस जहाज को। As they reach an island safely, जब वो पहुँच जाते हैं आइलैंड पर सेफली, सुरक्षित रूप से। Fittingly the narrator is given the title, और क्या किया गया, इस नरेटर को एक शीर्षक दिया गया। क्या दिया गया? द बेस्ट डैडी, यानी कि उनके बच्चों ने क्या बोला कि आप सबसे अच्छे पिता हैं, एंड बेस्ट कैप्टन, और सबसे अच्छे कैप्टन हैं, बाय हिज सन। किसने दिया ये शीर्षक? इस लेखक के बेटे ने। Discuss the following questions with your partner. तो आप, आप लोग क्या करेंगे बच्चों, देखिए आप लोग झुंड में बैठेंगे और आप लोग इन सवालों का डिस्कशन करेंगे, आपस में इसके बारे में बातचीत करेंगे। पहला सवाल है, व्हाट डिफरेंस, क्या फर्क आपको लगा, did you notice between the reaction of adults and children, जो बड़े थे, वयस्क थे और जो बच्चे थे, उनके रिएक्शन में क्या फर्क आपको महसूस हुआ। तो उत्तर क्या लिखना है हमें वो देखते हैं। देखिए हमें लिखना होगा there is a lot of difference, बहुत ज़्यादा फर्क था, between the way in which, जिस तरीके से the adults and children reacted, जो वयस्क थे और जो बच्चों थे उन्होंने रिएक्ट किया था, व्हेन फेस्ड विथ डेंजर, जब उन लोगों का सामना हुआ खतरे से। The adults felt the stress, जो बड़े थे उनको दबाव महसूस हुआ था, स्ट्रेस महसूस हुआ था, ऑफ द सर्कमस्टेंसेस, उन हालातों में, बट प्रिपेयर्ड देमसेल्व्स, लेकिन उन्होंने तैयार कर लिया खुद को टू फेस द डेंजर्स, उन खतरों का सामना करने के लिए।
They took sufficient precautions, उन्होंने पर्याप्त रूप से प्रिकॉशंस ले लिए थे to protect the ship, ship को सुरक्षित रखने के लिए। When the rough weather began, जब वो कठोर मौसम की शुरुआत हुई तब। दे इक्विप्ड एवरीवन, उन्होंने क्या किया, सबको इक्विप्ड कर दिया विद लाइफ लाइंस, यानी कि सबको दे दी life lines, waterproof clothes and life jackets. Larry and Herb worked cheerfully and optimistically, यानी कि जो लैरी और हर्ब थे वो एकदम खुशी से और पॉजिटिव भावना के साथ में काम कर रहे थे फॉर थ्री डेज कंटिन्यूअसली, तीन दिन तक लगातार। To pump out water from the ship, ship से पानी को बाहर निकालने के लिए। Mary replace the narrator, Mary ने रिप्लेस कर लिया यानी कि जगह ले ली नरेटर की एट द व्हील, व्हील के ऊपर। When the deck was smashed, जब जो डेक था वो चूर चूर हो गया था। एंड स्टर्ड द शिप, और मैरी ने संचालन किया शिप का, जहाज का। She also served them meal, Mary ने खाना भी खिलाया उनको। After two days of struggle against odds, दो दिन तक जो वो संघर्ष कर रहे थे हर मुश्किल स्थिति का, उसके बाद भी मैरी ने सबको खाना खिलाया। The narrator performed his role, narrator ने भी अपनी भूमिका निभाई एज अ कैप्टन, कैप्टन के रूप में, विद करेज, हिम्मत के साथ, डिटर्मिनेशन यानी कि दृढ़ संकल्प के साथ, and resourcefulness and full responsibility, पूरी जिम्मेदारी के साथ। ही अंडरटुक रिपेयर वर्क, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने रिपेयर वर्क यानी कि मरम्मत का भी काम चालू कर दिया था। And provided apparatus and directions needed, और उन्होंने सारी जो दिशाएँ थी और वो जो सारी चीज़ें थी वो भी दे दी थी ताकि to protect the ship, ship को बचाया जा सके। He also helped in steering the ship, उन्होंने मदद की थी जहाज का संचालन करने में टुवर्ड्स द आइलैंड, आइलैंड की तरफ। द चिल्ड्रन सफर्ड साइलेंटली, लेकिन जो बच्चे थे वो शांति से कष्ट भुगत रहे थे। एंड पेशेंसली, और क्या कर रहे थे, पेशेंस के साथ में, यानी कि वो सहन करे जा रहे थे एकदम, अ, शांत होकर, चुप होकर। Sue did not want to bother her father, Sue परेशान नहीं करना चाहती थी अपने पिता को विद हर ट्रबल्स, उसकी समस्याओं से। जॉन एक्टेड करेजियसली, जॉन भी हिम्मत के साथ व्यवहार कर रहा था। He was not afraid, वो डर नहीं रहा था टू डाई, मरने से। If all of them perish together, अगर वो सब साथ में ही हैं तो।
दूसरा सवाल, हाउ डज द स्टोरी, किस तरीके से ये कहानी सजेस्ट करती है, सुझाव देती है, the optimism helps to endure the direst stress, कि जो आपकी पॉजिटिव सोच है वो आपको सबसे मुश्किल समय से भी निकाल सकती है। कैसे बताती है बच्चों, इसका उत्तर भी देखते हैं। देखिए, हम लिखेंगे द स्टोरी सजेस्ट्स, ये जो कहानी है ये बताती है दैट ऑप्टिमिज्म सर्टेनली हेल्प्स, कि जो ऑप्टिमिज्म है, पॉजिटिव सोच है, वो हर तरीके से निश्चित रूप से इंड्योर द डायरेस्ट स्ट्रेस, वो निकलने में मदद करती है सबसे दबाव वाले क्षणों से भी। द बिहेवियर, जो व्यवहार था, ऑफ फोर अडल्ट्स, उन चार वयस्कों का, ड्यूरिंग क्राइसिस, विपदा के समय, बेयर्स इट आउट, यही बात बताती है। Larry Vigil and Herb Sigler, जो लैरी विजिल और हर्ब सिगलर थे, वर टू क्रूमैन, वो दो क्रूमैन थे, दो नाविक थे। एज द माइटी वेव्स, जब बहुत बड़ी वेव ने, बहुत बड़ी लहर ने, स्मैश्ड द डेक, बहुत बड़ी लहर ने डेक को चूर-चूर कर दिया। वाटर एंटर्ड द शिप, पानी के, शिप के अंदर पानी आने लगा। Through many holes and openings, बहुत सारे छेदों से। Right from evening of January two, दो जनवरी की शाम से ही Larry and Herb started pumping out water. Larry और हर्ब क्या करते रहे? पंप आउट करते रहे, बाहर निकालते रहे पानी को। दे वर्कड कंटिन्यूअसली, वो निरंतर काम करते रहे, एक्साइटेडली, उत्साहपूर्वक, एंड फीवरिशली फॉर 36 आवर्स, लगातार 36 घंटों तक। It was a result of their continuous pumping, उनके इसी कंटिन्यूअस यानी निरंतर पंपिंग के कारण they reach the last few centimetres of water, वो पहुँच गए केवल कुछ सेंटीमीटर पानी तक ऑन जनवरी 4, 4 जनवरी तक। They remained cheerful and optimistic, वो क्या रहे? चीयरफुल रहे मतलब खुश रहे और ऑप्टिमिस्टिक रहे, यानी कि अच्छी सोच, पॉजिटिव सोच के साथ में वो रहे। While facing extremely dangerous situation, जब वो सामना कर रहे थे बहुत ज़्यादा खतरनाक हालत का। The narrator did not lose his courage, जो लेखक था उसने भी अपनी हिम्मत नहीं खोई। होप और प्रेजेंस ऑफ माइंड, ना तो उम्मीद खोई ना ही अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड खोया। वाइल फेसिंग, जब लेखक सामना कर रहा था प्रॉब्लम्स का, समस्याओं का। He did not worry about the loss of equipment, उसको चिंता नहीं हुई इक्विपमेंट्स के खोने की।
He used whatever was available there, और उसने हर उस चीज़ को इस्तेमाल कर लिया जो कि वहाँ पर मौजूद थी, जहाज़ पर मौजूद थी। His self confidence, उसका जो आत्मविश्वास था, एंड प्रैक्टिकल नॉलेज थी, helped him to steer out of storm, उसी ने मदद की उस तूफान से बाहर निकलने में, and reach the Isle Amsterdam island, और पहुँचने की उस आइल, ये क्या है बच्चों? ये है आइल, आइल एम्स्टर्डम आइलैंड पर। Mary stayed at the wheel for all those crucial hours. Mary भी उस व्हील को संभालती रही उस मुश्किल घड़ी में। She did not lose hope और करेज ईदर। मैरी ने भी उम्मीद और हिम्मत नहीं खोई। तीसरा सवाल, What lessons do we learn from such hazardous experiences when we are face to face with death? हम क्या सीख सीखते हैं जब हम ऐसे मुश्किल हालात का सामना करते हैं और हमारा सामना होता है मृत्यु से? तो हमें क्या लिखना होगा बच्चों? हमें लिखना होगा हजार्डियस एक्सपीरियंसेस, ऐसे खतरनाक अनुभव may bring us face to face with death, वो हमारा सामना करवा सकते हैं मृत्यु से, but they impart us many important lessons of conduct. लेकिन ऐसे जो अनुभव हैं वो कई ज़रूरी क्या देते हैं हमें, इम्पॉर्टेंट लेसन, ज़रूरी पाठ भी सिखाते हैं। Life is not always bed of roses. और क्या है वो पाठ? कि जीवन क्या है, एक फूलों का बेड नहीं है। फूलों का बेड नहीं है यानी कि भाई जीवन में हर समय अच्छा वक्त नहीं रहता। We must react to dangers and risk with patience and fortitude. हमें इन डेंजर्स, इन खतरों का सामना जो है वो पेशेंस के साथ में करना चाहिए। Adversity is the true test of character. और किसी के स्वभाव का जो असली टेस्ट होता है वो है एडवर्सिटी, यानी कि एक उसको डिफिकल्ट सिचुएशन में डाल दिया जाए उस व्यक्ति को। The purity of gold is judged by putting it in fire. जिस तरीके से हम गोल्ड की, सोने की जो प्योरिटी है वो जांचते हैं जब उसको आग में डाल दिया जाता है। The hazardous experience bring out, ये जो ऐसे खतरनाक अनुभव होते हैं वो निकाल देते हैं द बेस्ट इन अस, हमारे अंदर सबसे अच्छी चीज़ों को। Coward persons die many times before their death. एक कायर व्यक्ति अपनी मृत्यु से पहले कई बार मरता है। Fear is a negative feeling, डर जो है वो एक नेगेटिव फीलिंग है and leads to inactivity and abject surrender to circumstances. और इसके कारण, डर के कारण क्या होता है, हम कई हालात में क्या कर जाते हैं, हम डर जाते हैं, हम सही तरीके से रिएक्ट नहीं कर पाते और हम उस मुश्किल हालात के आगे क्या कर देते हैं, सरेंडर कर देते हैं।
Such sailors and soldiers lose the battle against the odds of life. और ऐसे ही जो सोल्जर्स हैं और जो सेलर हैं वो क्या करते हैं, वो युद्ध हार जाते हैं जब जीवन में कुछ विपदा आती है। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, पर्सन्स विद सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो लोग जिनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस है, आत्मविश्वास है, करेज है, हिम्मत है, रिसोर्सफुलनेस है एंड प्रेजेंस ऑफ माइंड है, फेस ऑल द डेंजर्स, वो हर खतरे का सामना करते हैं boldly and overcome all disasters. वो हर खतरे का सामना कैसे करते हैं? बोल्डली, मतलब हिम्मत से, और वो हर विपदा से बाहर आ जाते हैं। Their sharing and caring attitude inspires others also to face the adverse circumstances. उनका ये जो शेयर करना है और ध्यान रखना है वो दूसरे लोगों को भी प्रोत्साहित करती हैं कि वो ऐसे मुश्किल हालात का सामना बोल्डली, हिम्मत से करें एंड टाइड ओवर देम, और उनसे बाहर आ जाएं। चौथा सवाल, Why do you think people undertake such adventurous expeditions in spite of the risk involved? तो बच्चों आपको क्या लगता है, इतने ज़्यादा खतरे होते हैं ऐसे एक्सपीडिशंस में, है ना, पर फिर भी लोग क्यों ऐसे खतरों का सामना करते हैं? चलो इसका उत्तर भी हम देख लेते हैं। Man is adventurous by nature. आदमी जो है वो बहुत ज़्यादा एडवेंचरस होता है स्वभाव से। द ग्रेटर द रिस्क, जितना ज़्यादा खतरा होता है, द मोर द थ्रिल, उसको उतना ही ज़्यादा उत्साह आता है। The thrill of exploring unknown lands, बहुत ज़्यादा उत्साह आता है जब हम अननोन लैंड्स यानी कि ऐसी जगह पे जाते हैं जो किसी को नहीं पता। डिस्कवरिंग वेल्थ, और जब हम खोजते हैं कुछ वेल्थ, कुछ धन। And beauty lying hidden in far off lands, और खूबसूरती जो कि छुपी हुई है दूरस्थ स्थानों पर। इंस्पायर्स ब्रेव हार्ट्स, ये प्रोत्साहित करती है हिम्मत दिल लोगों को टू स्टेक देयर लाइफ, कि वो खतरे पे डाल दे अपना जीवन। ऑफ रेस्ट एंड रिस्पॉन्स, जिसमें क्या है भाई, खतरे में डाल दे वो जीवन जिसके अंदर आराम है। परहैप्स, शायद, they value one crowded hour of glory more than a long uneventful life of sloth. Sloth होता है बच्चों एक जानवर। तो क्या चाहते हैं ये लोग, जो बहुत हिम्मत दिल लोग हैं, वो ये चाहते हैं कि भाई वो एक घंटा पूरे उत्साह से, पूरे जोर से निकाल दें, बजाय इसके कि पूरा जीवन एक स्लॉथ की तरह निकाला जाए। स्लॉथ एक ऐसा जानवर है बच्चों जो बहुत धीमे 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 सारा कार्य करता है, उसके जीवन में कुछ उत्साह नहीं है।
इट इज़ ट्रू, ये सच है दैट समटाइम्स एडवेंचर्स, कि कई बार ये जो एडवेंचर्स हैं आर क्वाइट रिस्की, वो बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाते हैं, ख़तरनाक हो जाते हैं, एंड प्रूव फेटल, और बहुत ज़्यादा फेटल, डेंजरस हो जाते हैं। <clears throat> The failures of some persons do not daunt, क्या कर रहा है, कुछ लोगों की जो असफलता है वो डॉन्ट नहीं करती, यानी कि डिस्करेज नहीं करती the real lovers of adventures, जो असली प्रेमी है एडवेंचर्स को उनको। दे ड्रॉ लेसन्स, वो क्या करते हैं, वो सीख सीख जाते हैं फ्रॉम द शॉर्टकमिंग्स, जो उन्होंने गलतियां की हैं, यानी दूसरे लोगों ने जो गलतियां की हैं वो उससे सीख लेते हैं, एंड एरर्स ऑफ अदर्स, और जो गल-, मिस्टेक्स हो रही हैं दूसरों से उनसे भी सीखते हैं, एंड मेक फ्रेश अटेम्प्ट्स, और नई कोशिशें करते हैं विद ग्रेटर जील, और भी ज़्यादा उत्साह से। Part of the charm of an adventurous expedition, और ये जो एडवेंचरस एक्सपीडिशन है उनका जो एक चार्म है उस लाइज इन अडेप्टिंग, वो है अडेप्ट करने में one self to the circumstances, यानी कि खुद को बदलने में हालात के अनुसार, एंड ओवरकमिंग द ऑड्स, और हर बुरे वक्त का, का सामना करने और उससे बाहर आने में है। The success of adventurous expeditions, और अगर सफलता मिल जाती है ऐसे एडवेंचरस एक्सपीडिशंस में, ब्रिंग्स नेम, वो लेके आता है नाम, फेम, शोहरत और वेल्थ भी लेके आता है। नाम मिलता है, शोहरत मिलता है, धन मिलती है। History books are replete with accounts of famous explorers, और ये जो इतिहास की किताबें हैं वो भरी हुई हैं बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध खोजियों से, जैसे कि like Columbus, Vasco da Gama, Captain Cook and Captain Scott. तो बच्चों मज़ेदार लगा कि नहीं ये चैप्टर? मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको चैप्टर समझ में आया होगा और आपने भी सीख ली होगी कि हर मुश्किल वक्त का सामना हमें हिम्मत के साथ और सूझबूझ के साथ करना चाहिए। कभी भी किसी भी बुरी स्थिति का सामना डर के साथ में नहीं करना होगा। अब मिलेंगे अगले वीडियो में नई कहानी के साथ। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में संस्कृत व्याकरण विषय में कारक प्रकरणम भाग दो तीन।
आगच्छन्तु विद्यार्थिनः, कारकम पठामः और कारक के हम भाग दो में आज हम अध्ययन करेंगे बच्चों कर्ता कारक प्रथमा विभक्ति की, यानी कर्ता कारक में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है बच्चों। इससे पहले हम भाग एक में कारकों का सामान्य परिचय जान चुके हैं और विभक्तियों का परिचय जान चुके हैं। आइए पुनः सर्वेषां स्वागतम, देखते हैं कर्ता कारक प्रथमा विभक्ति को। प्रथमा विभक्ति का जो मूल सूत्र है प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा।
जो यह सूत्र क्या कहता है, देखो प्रातिपदिकार्थ मात्रे लिंग मात्राधिक्य संख्या मात्रे च प्रथमा स्यात्। अब इस सूत्र को हम समझे तो प्रातिपदिकार्थ मात्र में पहली बात, दूसरी है लिंग, तीसरा है परिमाण, चौथा है वचन। चौथा है वचन में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है, अर्थात प्रातिपदिकार्थ मात्रे, लिंग मात्राधिक्य, लिंग और मात्रा, इनके और संख्या मात्र में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है। प्रातिपदिक कार्य में, मात्र में, लिंग मात्र में, परिमाण मात्र में और वचन मात्र में प्रथमा विभक्ति होती है। इनको उदाहरणों से और समझेंगे बच्चों। तो हमारा सूत्र है प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। प्रातिपदिकार्थ के अर्थ में, लिंग के अर्थ में, परिमाण के अर्थ में, वचन के अर्थ में, मात्रा के अर्थ में प्रथमा विभक्ति होती है। तो प्रातिपदिकार्थ को मैंने स्पष्ट करने की कोशिश की है, जैसे जिनकी सत्ता सुनिश्चित हो, जिनकी सत्ता क्या हो? सुनिश्चित हो, और अर्थात जिनका लिंग सुनिश्चित हो, वे क्या कहलाते हैं? प्रातिपदिकार्थ मात्र के उदाहरण होंगे। नियत लिंग व अलिंग वाले पद इसके उदाहरण हैं। अलिंग से यहां तात्पर्य अव्ययों से है, क्योंकि लिंग का नहीं होना भी एक क्या है? निर्धारण है प्यारे बच्चों। यानी जिनकी सत्ता क्या हो? सुनिश्चित हो, अर्थात जिनका लिंग सुनिश्चित हो, वे प्रातिपदिक मात्र के उदाहरण होंगे। अब जैसे प्रातिपदिक में हो गए कृष्ण है, ये निश्चित है, श्री निश्चित है, ज्ञानम निश्चित है ना इसका लिंग वगैरह। तो कृष्ण श्री ज्ञानम, तो क्रमशः पुल्लिंग का है ये, श्री स्त्रीलिंग का है, वह नपुंसकलिंग का है। उसी प्रकार से उच्चई निश्चय में अवयव होने के कारण ये क्या है? अलिंग है। उच्चई और निश्चय, आपको तो ये ध्यान रखना है, कृष्ण श्री ज्ञानम कौन सा कारक है इसमें? कर्ता कारक है। उच्चई निश्चय। तो हमारा कहने का मतलब यह है कि जिनकी सत्ता सुनिश्चित हो, अर्थात जिनका लिंग सुनिश्चित हो, कृष्ण में आप स्त्रीलिंग थोड़ी कर सकते हो, कृष्ण ही है, और वे प्रातिपदिक के उदाहरण है। नियत लिंग और नियत लिंग है इसमें, और अलिंग वाले पद भी इसके उदाहरण हैं बच्चों। तो नियत लिंग है सब में। तो कृष्ण है श्री ज्ञानम उच्चई निश्चय, ये क्या है? प्रातिपदिकार्थ मात्र है। आइए लिंग मात्र देखते हैं। इसमें वे पद होंगे जिनका कोई लिंग सुनिश्चित नहीं होता है, यानी जिनको पुल्लिंग में भी बदला जा सकता है, स्त्रीलिंग में भी बदला जा सकता है, नपुंसकलिंग में भी बदला जा सकता है। जैसे तट सब तीनों लिंगों में है, अतः इसके तीनों रूप संभव है। तटः तटम त्रिषु, यानी इसमें वह पद होंगे जिनका कोई लिंग सुनिश्चित नहीं है, जैसे तट शब्द तीनों लिंगों में है, अतः इसके तीनों रूप संभव है। तट पुल्लिंग, तटी स्त्रीलिंग, तटम नपुंसकलिंग, तीनों संभव है, तटम त्रिषु, तो लिंग मात्र में हो गया। परिमाण मात्र, मापवाचक शब्दों में भी प्रथमा विभक्ति है। मापवाचक शब्दों में भी कौन सी विभक्ति है? प्रथमा विभक्ति है। जैसे द्रोणो ब्रीहि, द्रोणो ब्रीहि बाल्टी भर चावल, द्रोणो ब्रीहि बाल्टी भर चावल, खारी सोलह बाल्टी के बराबर माप, आठ कम एक बाल्टी का चौथाई, एक बाल्टी का चौथाई, चौथा हिस्सा। तो मापवाचक शब्दों में भी क्या है? प्रथमा विभक्ति है। द्रोणो ब्रीहि में प्रथमा, खारी में, तो जहाँ माप हो, परिमाण हो, मात्रा हो, तो उसमें भी प्रथमा, और वचन मात्र संख्यावाचक शब्दों में भी प्रथमा विभक्ति होती है। जैसे एक में कौन सी विभक्ति है? प्रथमा। दो में भी प्रथमा विभक्ति का द्विवचन है, त्रय बहुवचन है, बहव में भी बहुवचन है प्रथमा विभक्ति का। तो संख्या वाचक शब्दों में भी कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है प्यारे बच्चों। उसी प्रकार से तो हमारा जो सूत्र था कौन सा? प्रातिपदिकार्थ हो गया, लिंग, प्रातिपदिकार्थ लिंग, परिमाण, अगला हो गया परिमाण, और इसके अलावा वचन मात्रे प्रथमा, यानी प्रातिपदिक के अर्थ में, प्रातिपदिक में हमने इन उदाहरणों को देखा, कृष्ण है, श्री ज्ञानम, उच्चई निश्चय। इसके अलावा लिंग मात्र में तट तटी तटम देखा। इसके अलावा जो परिमाण था उसमें द्रोणो ब्री खा, खारी आड़कम इनको देखा। इसके अलावा जो अगला सूत्र था उसमें वचन मात्र यानी संख्या वाचक शब्दों में भी प्रथमा विभक्ति होती है। एक में जैसे प्रथमा है, एक वचन का रूप है, द्विवचन का रूप है, बहुवचन का, बहुवचन का, ये सब प्रथमा के रूप है। आइए दूसरा सूत्र देखते हैं, संबोधने च, यानी संबोधन में भी क्या होती है? प्रथमा विभक्ति होती है। हे राम, यानी आप शब्द रूप पढ़े होंगे, रामे हे राम है, तो वो हे रामे में कौन सी विभक्ति है? विभक्ति तो प्रथमा है, वैसे वो क्या है? संबोधन है। तो संबोधन में भी प्रथमा विभक्ति होती है। अभिमुख करके ज्ञापन करना संबोधन कहलाता है। यानी हे राम, हे बालक, अपन बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो हे बालक, हे छात्र, यानी ये संबोधन है प्यारे बच्चों। तो अभिमुख यानी सामने की ओर मुंह करके ज्ञापन करना यानी उसको इंगित करना ही क्या कहलाता है? संबोधन कहलाता है। अभिमुखी कृत्य बोधनम संबोधनम, यानी अभिमुख करके समझाना ही क्या कहलाता है? संबोधन कहलाता है। हे राम जैसे हे हरे, हे भानो, हे भो लक्ष्मी, भो लक्ष्मी, तो इस प्रकार से। लेकिन संबोधन के एक वचन का रूप संबुद्धि कहलाता है। यानी संबोधन में आपने देखा होगा बच्चों, हम विभक्ति पढ़ते हैं, प्रथमा विभक्ति में जैसे राम है, रामौ रामा, और संबोधन में क्या बनता है? हे राम, हे रामौ, हे रामा। तो संबोधन में के प्रथमा विभक्ति में और जो प्रथमा विभक्ति की प्रथमा विभक्ति है उसमें अंतर अंतर है ना, अलग अलग है। तो यही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि लेकिन संबोधन के एक वचन का रूप संबुद्धि कहलाता है, यानी वह है एक वचन का रूप है, इसलिए वो क्या कहलाता है? संबुद्धि। इसका रूप प्रथमा विभक्ति के एक वचन के रूप से भिन्न होता है। इसका रूप हे राम मैंने संबोधनवाची निशान भी इसमें लगता है, तो इसका नीचे सूत्र है एक वचनम संबोधि।
एक वचनम संबुद्धि। इसके अलावा जो तीसरा और अंतिम सूत्र है, उक्त कर्तरी कर्मणि च प्रथमा। उक्त कर्तरी कर्मणि च प्रथमा, यानी उक्त कर्ता में और उक्त कर्म में, उक्त कर्ता में और उक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है। उक्त कर्ता एवं उक्त कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। कर्तृवाच्य में कर्ता क्या होता है? उक्त होता है, तथा कर्म वाच्य में कर्म उक्त होता है। अतः कर्तृवाच्य के कर्ता तथा कर्मवाच्य के कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। बहुत सारी बातें बता दी, आपको समझाता हूं बहुत अच्छे से। अब बच्चों समझो इसको, उक्त ये उक्त अनुक्त ये चीजें देखो समझो। जैसे बालकः पाठम पठति, इसको मैं इधर समझा देता हूं। जैसे बच्चों बालकः पाठम पठति, बालकः पाठम पठति, पाठम पठति। अब ये कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य का वाक्य है, कर्तृवाच्य। और अंग्रेजी में जैसे कहे तो एक्टिव वॉइस, बालकः पाठम पठति। अब बालक तो यहां क्या है? कर्ता। बालक क्या है? कर्ता। पाठम क्या है? कर्म। और ये क्या है? क्रिया। अब बच्चों मैं समझाने की यही तो कोशिश कर रहा हूं। क्या कह रहा हूं कि जिस उक्त और अनुक्त का हम, जैसे उक्त और अनुक्त का हम क्या करते हैं, कैसे पता लगाते हैं, यानी अब यहां पठती जो क्रिया है, बालकः पाठम पठति की जो क्रिया है, बालकः पाठम पठति, और इसको मान लो इसी चीज को मैं दूसरे शब्दों में दो बालक पढ़ते हैं, बालकौ पाठम पठत, यानी एक पाठ पढ़ते हैं। अब मैं ये क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जैसे अब यहां क्रिया किसके अनुसार आई है, ये क्रिया है ना, ये क्रिया ये किसके अनुसार आई है, यानी ये बालक के अनुसार आई है, बालकः पठति। अब यहां द्विवचन लिया है तो इसलिए यहां द्विवचन की क्रिया आ गई, यानी कर्ता के अनुसार क्रिया हो गई। तो यहां कर्ता क्या हो गया? उक्त हो गया। कर्ता क्या हो गया? उक्त हो गया। तो पहली क्या निकली? उक्त कर्ता। उक्त कर्ता में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा विभक्ति होती है। समझ में आ गई होगी बच्चों, उक्त कर्ता में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा। देखो उक्त कर्ता एवं उक्त कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। अब यहां कर्ता क्या हो गया? उक्त हो गया। कर्ता क्या हो गया? उक्त हो गया। कौन से वाक्य में? कर्तृवाच्य में कर्ता उक्त होता है। कर्तृवाच्य में कर्ता क्या होता है? उक्त होता है। और इसी को मैं दूसरे वाच्य में बदलू, जैसे बालकः पाठम पठति को, बालकः पाठम पठति, बालकः पाठम पठति। अब इसको मैं कर्म वाच्य में बदलता हूं बच्चों, तो बालकेन बालकेन पाठः पठ्यते, बालकेन पाठः पठ्यते। और बालक के द्वारा दो पाठ पढ़े जाते हैं, इसी को मैं बदलता हूं, बाल, बालकेन पाठौ पठ्यते। अब बच्चों देखो, बालकेन बालकेन समान है ना दोनों वाक्य में, लेकिन ये था तो तब ये एक वचन आ गया और ये द्विवचन हुआ तो ये भी द्विवचन हो गया। अब मेरी बात समझने की कोशिश हो रही है कि नहीं हो रही है कि कर्तृ, अब ये कर्म वाच्य में की बात है, तो कर्म वाच्य में जो कर्म होता है ना, अब यहां बालकेन यानी बालक के द्वारा पाठ पढ़ा जाता है। अब कर्म वाच्य में पाठ क्या है, पाठ के अनुसार क्या हुई, क्रिया हुई, यानी जिसके अनुसार क्रिया होती है वही क्या हो जाता है, उक्त हो जाता है। तो यहां कर्म क्या हो गया, उक्त हो गया। तो यहां पाठों के अनुसार पठ्यते आ गया, तो यहां कर्म क्या हो गया, उक्त हो गया। तो मैंने क्या कहा था प्यारे बच्चों, उक्ते कर्मणि, यानी कर्म में, यानी कर्म वाच्य में कर्ता में तृतीया तो होती है, लेकिन जो कर्म होता है उसमें कौन सी विभक्ति होती है, प्रथमा होती है। तो उक्त कर्ता और उक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है, प्रथमा विभक्ति होती है। यानी उक्त कर्ता जैसे बालक है, अध्यापक है, संस्कृतम पाठयति, अध्यापक संस्कृत पढ़ाता है, तो पाठयति क्रिया किसके अनुसार आई है, अध्यापक के अनुसार। तो कर्ता में कौन सी विभक्ति है, प्रथमा। तो अध्यापक क्या है, उक्त हो गया, तो उक्त कर्ता में हो गई। उसी प्रकार से अध्यापकेन पाठ पठ्यते, अध्यापक के द्वारा पाठ पढ़ाया जाता है। तो पाठ के अनुसार क्रिया आई, तो पाठ्य क्या था, कर्म था। तो कर्म वाच्य में कर्म में कौन सी, कर्म क्या हो गया, उक्त हो गया। और उक्त में उक्ते कर्मणि, तो उक्त कर्ता एवं उक्त कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। कर्तृवाच्य में कर्ता उक्त होता है, कर्म वाच्य में कर्म उक्त होता है। अतः इन कर्तृवाच्य के कर्ता, कर्मवाच्य के कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। कर्तृवाच्य के कर्ता में जैसे देखो, बालकः पाठम पठति, कर्तृवाच्य का है, पठति क्रिया बालक के अनुसार आई, इसलिए ये क्या हो गया, उक्त कर्ता हो गया। उसी प्रकार से इसी को कर्मवाच्य में मैंने बदला, बालकेन पाठ है पठ्यते, बालक के द्वारा पाठ पढ़ा पढ़ा जाता है। तो यहाँ कौन सा कर्मवाच्य है, और कर्मवाच्य में जो कर्म है, क्या पाठ है, ये क्या हो गया, उक्त हो गया। और यहाँ कौन सी विभक्ति है, प्रथमा विभक्ति है। तो उक्त कर्ता में और उक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है, प्रथमा। ये अच्छे से आपके समझ में आई होगी और अच्छे से आपने इसको समझा होगा प्यारे बच्चों। कारक के भाग तीन में आज हम अध्ययन करने वाले हैं बच्चों कर्म कारक की। और कर्म कारक में कौन सी विभक्ति होती है, द्वितीय विभक्ति। और उस द्वितीय विभक्ति का आज हम प्रथम भाग है, यानी पहले भाग का अध्ययन करने जा रहे हैं बच्चों। इससे पहले हम कर्ता कारक, प्रथमा विभक्ति का और कारकों का सामान्य परिचय जान चुके हैं बच्चों। आइए देखते हैं पुनः सर्वेषां स्वागतम। और इसका जो पहला सूत्र है, कर्मणि द्वितीया। क्या है बच्चों? कर्मणि है ये। क्या है? कर्मणि द्वितीया। कर्मणि द्वितीया सूत्र क्या कहता है कि अनुक्ते कर्मणि द्वितीया स्यात्। अनुक्ते कर्मणि द्वितीया स्यात्, यानी अनुक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है? द्वितीया होती है। मैंने पिछला उदाहरण जो पहले, जो प्रथम विभक्ति पढ़ रहे थे, कर्ता कारक पढ़ रहे थे, जब मैंने आपको समझाया था अनुक्त कर्मणि द्वितीया स्यात्, यानी बालकः पाठम पठति, मैं समझा रहा था ना बच्चों, बालकः पाठम पठति। अब यहां क्या है? कर्ता कारक था, कर्ता उक्त था, और कर्ता तो क्या था? उक्त था। क्या था? उक्त था। इसके अलावा जो कर्म था वो क्या था? अनुक्त था। क्योंकि अनुक्त इसलिए क्योंकि बालक के अनुसार पठती क्रिया आ रही थी, तो अनुक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है? द्वितीय विभक्ति होती है। यदि कर्म उक्त होगा तो प्रथमा विभक्ति ही होती है। और कर्म उक्त हुआ था जैसे बालकेन पाठ पठ्यते, और बालकेन में पाठ था जो वो क्या था? प्रथमा विभक्ति थी, क्योंकि वहां कर्ता अनुक्त था और कर्म उक्त था, तो उक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा ही होती है। अगला जो कहता है, क्या कहता है देखो, कर्म कारक द्वितीय विभक्ति। कर्म कारक द्वितीय विभक्ति, कर्म कारक को आश्रित होकर होने वाली द्वितीय विभक्ति, जैसे हरिम भजती, यानी कर्म को आश्रित होकर के विभक्ति हो रही है। देखो हरिम भजती, हरि को भजन कर रहा है। उसी प्रकार से उपपद विभक्तियां क्या होती है? उपपद द्वितीय विभक्ति, जैसे किसी विशेष पद के योग में होने वाली द्वितीय विभक्ति, यानी किसी विशेष पद को किसी, जैसे अभीत है, बालकम अभीतः, तो उसमें विशेष पद है अभीत, और अब उस अभीत को ही आश्रित करके विभक्ति होती है ना, तो वो क्या कहलाती है? उपपद विभक्तियां होती है। और कर्म कारक को ही आश्रित होकर होने वाली द्वितीय विभक्ति, जैसे इनका समझेंगे हम और विस्तार से, जैसे वनम अभीतः परितः वा वृक्षा, यानी अभीत को लेकर वनम हुआ यहाँ, अगर अभीत नहीं होता तो कोई और विभक्ति यहां होती बच्चों। तो आइए देखते हैं आगे और भी। पहला इसका सूत्र है कर्तुरीप्सितमम कर्म। और कर्तुरीप्सित कर्म क्या कहता है कि कर्तु क्रियया आप्तुम इष्टतम कारकम कर्म संयम स्यात्, यानी कर्तु क्रियया आप्तुम इष्टतम कारकम कर्म संयम स्यात्, कर्ता अपनी क्रिया के द्वारा जिसको सर्वाधिक चाहे वह कर्म होता है, अर्थात क्रिया का इष्टतम कारक कर्म होता है। पुनश्च अनुक्त कर्म में कर्मणि द्वितीया से द्वितीया विभक्ति हो जाती है।
यानी कर्म संज्ञा का विधान क्या करता है कि करु कर्तु क्रिया आप तुम इष्टतम कारकम कर्म संज्ञम स्यात्, यानी मैं संस्कृत पढ़ता हूं। अब बच्चों मैं संस्कृत पढ़ता हूं तो मैं कर्ता हो गया, संस्कृत क्या हो गया, मेरा कर्म हो गया, और पढ़ती पठामी का मतलब वो होगी क्रिया, अहम संस्कृतम पठामी। अब समझने की बात है कि मुझे संस्कृत क्या है, प्रिय है, मुझे संस्कृत क्या है, इष्ट है, मेरे लिए वो क्या है, इष्ट है। तो कर्तु क्रिया आप तुम इष्टतम, और मेरे लिए संस्कृत इष्ट है, तो मेरे लिए उसकी संस्कृत की क्या होगी, कर्म संज्ञा होगी, और मेरे लिए संस्कृत क्या है, इष्ट है, इसलिए उसकी क्या होनी चाहिए, कर्म संज्ञा होनी चाहिए। तो कर्ता अपनी क्रिया के द्वारा जिसको सर्वाधिक चाहे वह कर्म होता है, अर्थात क्रिया का इष्टतम कारक कर्म होता है। पुनश्च अनुक्त कर्म में कर्मणि द्वितीया से द्वितीया विभक्ति हो जाती है। जैसे स हरिम भजति, वह हरि को भजता है। यहाँ कर्ता स की भजन क्रिया में सर्वाधिक इष्ट क्या है, हरि है, और हरि होने के कारण इष्ट क्या हुआ, हरिम हो गई, यहाँ द्वितीया विभक्ति होगी। जैसे बालकः फलम खादति, और बालक के लिए फल क्या है, इष्ट है, और उस इष्ट के होने के कारण वहां द्वितीया विभक्ति हुई, फलम हुई। तो कर्ता ने सर्वाधिक जिसको चाहता है उसकी को क्या संज्ञा होती है, कर्म संज्ञा होती है प्यारे बच्चों। जैसे मोहनाय ग्रंथम पठति, यहाँ मोहन कर्ता की पठन क्रिया में सर्वाधिक इष्ट ग्रंथ है, यानी मोहन के लिए ग्रंथ क्या है, सर्वाधिक इष्ट है, तो इसलिए यहाँ भी कौन सी संज्ञा हो गई, कर्म संज्ञा होगी। सुरेशा चित्रम पश्यति, यहाँ सुरेश कर्ता के देखने की क्रिया में चित्र क्या है, इष्टतम है, और इसलिए यहाँ भी कौन सी संज्ञा होगी, कर्म संज्ञा होगी। पाचक तंडुलान पचति, यानी पाचक तंडुलों को पकाता है, पचाता है, तो यहाँ पाचक के पकाने की क्रिया में तंडुल की इष्टतम संज्ञा है। तो बच्चों सर्वाधिक कर्ता जिसको चाहता है उसकी कर्म संज्ञा होती है, और कर्मणि द्वितीया से वहां कौन सी विभक्ति होती है, द्वितीया विभक्ति होती है। कौन से कर्म में, अनुक्त कर्म में, और उक्त कर्म में कौन सी विभक्ति होती है, प्रथमा विभक्ति होती है। ये ध्यान रखने की बात है। अगला जो सूत्र है इसी का उल्टा है, तथा युक्तम चानिप्सितमम। तथा युक्तम चानिप्सितम सूत्र क्या कहता है कि इप्सितम वत क्रिया युक्तम अनिप्सितम अपि कारकम कर्म संज्ञम स्यात्। यानी इप्सित कर्ता के साथ में यदि कोई अनिप्सित भी आ जाता है, समझने की बात यह है कि इप्सित कर्ता के साथ में कोई अनिप्सित भी आ जाता है तो उसकी भी कौन सी संज्ञा हो जाती है, कर्म संज्ञा हो जाती है। बच्चों समझो क्या, जैसे कोई रास्ते में जा रहा है, रास्ते में जा रहा है, बालक है आपणम गच्छति, बालक बाजार जाता है, तो बालक आपणम गच्छन जाते हुए, आ, बालक है आपणम गच्छन जाते हुए पुस्तकम पश्यति, यानी बालक बाजार जाना मुख्य काम है उसका, लेकिन उसने जो दूसरा काम कौन सा कर लिया, पुस्तकम, तो उसके लिए इप्सित नहीं थी वो, बाजार जाना इप्सित था। उसी प्रकार से सह गच्छन तृणम स्पर्शति, वह जाते हुए तिनके को छूता है। कई बार हम सोचते नहीं है उस चीज को और उसका सोच के विचार करके भी हम नहीं जाते हैं, फिर भी वो काम अनिप्सित होता है हमारे लिए, फिर भी हम उसको कर देते हैं। जैसे सर्वाधिक इष्ट कारक के साथ में यदि कोई अनिप्सित अनचाहा कारक हो तो अनचाहे कारक की भी क्या हो जाती है, कर्म संज्ञा हो जाती है। यद्यपि कर्ता को क्रिया के द्वारा प्राप्त करने में वह कारक इष्ट नहीं होता है, फिर भी उसकी कर्म संज्ञा हो जाती है। अनुक्त कर्म में पूर्व द्वितीय विभक्ति होती है। जैसे समझो बच्चों, सा ग्रामम गच्छन तृणम स्पर्शति, वह गाँव जाते हुए तिनके को छूता है, तृणम स्पर्शति, यानी यहाँ गाँव जाना तो क्या है, इप्सित है, लेकिन तिनका जो छूना है, तृण को जो छूना है वो क्या है, अनिप्सित है। तो इस इप्सित के साथ में अनिप्सित की भी क्या हो गई, कर्म संज्ञा हो गई। तथा युक्तम चानिप्सितम सूत्र यही तो कहता है कि कर्ता यदि इच्छित कोई काम कर रहा है उसके साथ में कोई अनिच्छित काम भी हो जाए तो उसकी भी कौन सी संज्ञा हो जाती है, कर्म संज्ञा हो जाती है। और कर्मणि द्वितीया से उसमें कौन सी विभक्ति हो जाती है, द्वितीया विभक्ति हो जाती है। तो यहाँ गाँव जाते समय अनायासी तृण को स्पर्श हो जाता है, तो यहाँ ग्राम इप्सित है तथा तृण अनिप्सित है। उसी प्रकार से श ओदनम भुंजानो विषम भुंगते, कभी पता है कि खाने में विष मिल जाता है, फूड पॉइजनिंग हो जाती है, तो कई बार क्या खाते हुए उसमें अनायासी क्या हो जाता है, विष मिल जाता है, विष मिला दिया जाता है, तो वो उसको भी खा खा जाते हैं। तो ओदनम भुंजानो यानी चावल खाते हुए, चावल को खाते हुए विषम भुंगते, विष को भी खा जाता है। तो यहाँ कर्ता ओदन के साथ में अज्ञात व अनचाहा विष भी खाता है, तो यहाँ ओदन इप्सित है तथा विष अनिप्सित है। भ्रमणम कुर्वन् चोरान पश्यति, यहाँ भ्रमण कर रहा है कोई व्यक्ति और भ्रमण करते हुए, भ्रमण तो उसका मुख्य कर्म है, इप्सित है, लेकिन वो चोरों को भी देख लेता है, अनिप्सित को भी देख लेता है। तो यहाँ भ्रमण इप्सित हो गया, चोर क्या हो गया, अनिप्सित हो गया। तो यहाँ भ्रमण के समय चोर अनचाहे को देखता है, भ्रमण इप्सित है एवं चोर अनिप्सित है। तो इस प्रकार से बच्चों हम न चाहते हुए भी किसी को काम को कर लेते हैं तो उसकी भी कौन सी संज्ञा होती है, कर्म संज्ञा होती है। तो इस प्रकार से बच्चों हमारा जो ये भाग एक था, भाग फर्स्ट था, कर्म कारक का द्वितीय विभक्ति का वो पूर्ण होता है। अगले भाग में हम इसकी जो कर्म कारक है उसकी उपपद विभक्तियों की चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। पुनर्मिलामः। नमो नमः।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में अंग्रेजी विषय में बुक हॉर्नबिल से we are not afraid to die if we can all be together भाग आठ, नौ व कक्षा बारह में संस्कृत व्याकरण विषय में कारक प्रकरणम भाग दो, तीन।
प्यारे बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए।
इसलिए शिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए हैं नो बैग डे। यहाँ आप करियर से संबंधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल व मनोरंजक कहानियाँ सुनेंगे। नई जानकारियों का लाभ व ढेर सारा मनोरंजन नो बैग डे के साथ देखना ना भूलें शिक्षा दर्शन। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.